चलिए दुश्तो आज की वीडियो में हम सभी त्रवजों को जानेंगी हमारे त्रवज कौन कौन से होती हैं और उनको हम कैसे पैंचानें तो सबसे पहले हम जानेंगी समभाव त्रवज ये कौन सा होता है इसको हम कैसे पैंचानें और इसके बाद हम जानेंगे सम दिवाव त्रवज के बारे में विसम बाव त्रवज के बारे में नियुन कौन त्रवज कौन सा होता है सम कौन त्रवज कौन सा होता है और अधिक कौन कौन सा होता है तो सभी त्रवजों को तो सभी त्रबुजों के बारे हम एक एक करके जानेंगे तो मारा पहला त्रबुज कौन सा है सम बाहू त्रबुज तो यहां हैडिगर बना लेंगे हम सम बाहू त्रबुज तो दोस्तो सबसे पहले मैं सम बाहू त्रबुज बना लेता हूँ तो दोस्तो जो मारा सम बाहू त्रबुज होता है इसके सभी कौन समान होती है जैसे इसका कौन यह टीटा है तो यह कौन भी टीटा है और यह कौन भी टीटा है इसकी जो सभी बुजायों कैसी है समान होती है सभी बराबर होती है तो यहां ठीटा कितनी है एक दो तीन तो तीन ठीटा सभी कोणों का मान कितना होता है एक उसे असे एक उसे असे अगर हम ठीटा का मान निका रहेंगे तो तिन का वागम हम 100 सशी में दयेंगे तो कि ज़िए जा रहा है शाट वार तो यहां थिटा की वैलू कि ज़िए यह साट डिगरी है तो जो मारा संबाउत्त त्रवज होता है इसमें कॉंड कितनी डिगरी का हुथ होता है और इसकी सभी बजाएं समान बजाएं होती है चली दूस्तों इसके बाद हमारा दूसरा तरबोज होता है सम दिवाउत तरबोज है तो यह लिखेंगे सम दिवाउत तरबोज है तो सबसे पहले मैं समभाग त्रवज का चित्र बना लेता हूं तो इस त्रवज को हम नाम दे देंगे A, B और C जो मारा समभाग त्रवज होता है इसकी दो बजाएं समान होती है A भी हो सकती है, A C हो सकती है इसकी दो बजाएं कोई दो बजाएं इसकी समान होती है है और इनके कौणड के ईजने समानवे परीद के लिए चीटा और यह वी लिए हम बूद ऐसरो के सिपों मेरा में को पूंसा त्रवज होता है मारा सम兩 दरोज होता है इसकी बाद आता है हमारा त्रबुज बिसम बहुत त्रबुज बिसम बहुत त्रबुज तो इसकी बारे में जान लेती है हमारा बिसम बहुत त्रबुज कौन सा होता है तो सबसे पहले त्रबुज बना लेती है तो दूस्तों जो हमारा बिसम बाउत्रवज होता है इसकी सभी बजाएं अलग-अलग होती है ए ए तो ये बी ये हमारी कौन से होती है सी यहां कौन क्या बनेगा अलपा तो यहां कौन क्या हमाल लें हम बीटा यहां कौन क्या हमाल लें गामा तीनों कौन हमारे कैसे होते हैं अलग अलग होती है तो बिसमबग त्रुबज में हमारी सभी बजाएं कैसे होती है अलग अलग होती है और सभी के कौन अलग अलग होती है इसके बाद हमारा त्रुबज आता है नियून कौन त्रुबज नियून कौन त्रुबज तो इसकी बारे में जानेंगी कि हमारा कौन सा त्रबुज होता है तो पहले हम त्रबुज बना लेती है तो दूस्तों जो हमारा नीन कौन होता है नीन कौन त्रबुज होता है इसका कौन इसके सभी कौन 90 डिग्री से चोटे होती है इसकों A माल लें इस कोंड को इसकों B माल लें इसकों C माल लें तो A, B, C सभी कोंड हमारे कैस होते हैं 90 डिगरी से छोटी होते है तो इसके बाद हमारा त्रुप जाता है सम कोंड त्रुप जाओ सम कोंड त्रबुज तो अब हम समकॉन त्रबुज के मारे में जानेंगे हमारा समकॉन त्रबुज कौन सा होता है तो दूस्ति सबसे बेल हम क्या करेंगे इस त्रबुज को हम नाम दे देंगे A, B और C तो जो मारा समकॉन त्रबुज होता है इसमें जो कॉन बनता है वो नब्य डिग्री का बनता है नब्य डिग्री का जो हमारा कॉन होता है वो कितना होता है नब्य डिग्री का होता है इसके बाद आता है हमारा तो दोस्तों इसके बाद हमारा त्रवुज आता है अधिक कॉन इसके बारे मौर समय लेते हैं कि हमारा अधिक कौन कौन सा होता है अधिक कौन त्रबुज तो दूस्तु जो मारा अधिक कौन त्रबुज होता है इसका कौन 90 डिगरी से बड़ा होता है तो त्रबुज हम पना लेते हैं अ कुछ जिसका कौन होता है कि यह में भी है अबड़ा होता है कि तो दूस्तौ यह मारे सभी तरवज होते हैं तो अगर दूस्टव आपको इमारी वीडियो पसंद है एक लखकी अगर आप हमारी चेनल पुर सब्सक्राइब करें